Seven of swords, seven of cups, three of swords, five of swords, sorry, five of wands, five of cups, magician strength, nine of swords and two of cups. Guys आपके पार्टनर के दिल में आपके लिए अपार प्यार था बट अभी मैं देख रही हूँ कुछ डिस्ट्रैक्शन आ गया है। Six of pentacles eight of cups guys I am seeing here आपने सरेंडर कर दिया है गॉड को, ठीक है? नाइन ऑफ़ स्वॉर्ड्स तो यहाँ पे मैं यही चीज़ देख रही हूँ कि don't give up guys अभी ना बहुत कुछ है आपकी लाइफ में आना व्हील ऑफ़ फॉर्च्यून गाइस आप लोगों को हमेशा मतलब गिवर एनर्जी में ही देख रही हूँ मैं। कहीं ना कहीं आपकी लाइफ में कोई भी पर्सन आए, चाहे फैमिली की तरफ़ से कोई इंडिविजुअल आपकी लाइफ में आए, या फिर आपके लाइफ में आप खुद से कोई सिलेक्ट करें, बट आप हमेशा आप कैसे रहे हो, आपने मतलब आप गिवर एनर्जी में रहे हो, आपने हमेशा दिया है उस पर्सन को, ठीक है? आप लोग मतलब बहुत ही क्विकली किसी पर भी ट्रस्ट कर लेते हैं, आप अनकंडीशनल लव देते हो बिना स्वार्थ के। आपको सामने वाले से हंड्रेड परसेंट प्यार मिले या ना मिले, बट आप अपनी तरफ़ से उस व्यक्ति को अपना हंड्रेड परसेंट देते हो। जब ये सब चीज़ें रेगुलर हो जाती है, जैसे आपकी ही तरफ़ से लव अफेक्शन केयर दिया जाए, बट रिटर्न में आपको जब कुछ भी नहीं मिलता तो आप बहुत ही एग्रेसिव हो जाते हैं, आप स्ट्रेस में आ जाते हैं, डिप्रेशन में आ जाते हैं और कहीं ना कहीं आप वह चीज़ों को मतलब बोल भी नहीं पाते हो, अंदर ही अंदर आप घुट घुट के रहते हो, आप बहुत डिप्रेस हो जाते हो और बहुत नेगेटिव हो जाते हो एंड अपने आप को कोसते रहते हो, अपने आप को मतलब ब्लेम करते हो कि जितना भी मतलब नेगेटिव चीज़ आपकी लाइफ में हुई है ना, उसकी सारी वजह आप खुद हो, ठीक है। और बहुत को तो मतलब मैं सदमे में भी देख रही हूँ। आप बहुत ही प्योर सोल हो गाइस, आप काफ़ी इनोसेंट इनोसेंट हो। अगर कोई पर्सन आपके पास आकर वन मिनट भी प्यार से बात कर ले तो आप ना क्या करते हो, उस पर्सन पर तुरंत तुरंत ट्रस्ट कर लेते हैं एंड फ्यूचर तक प्लान कर लेते हैं, हमारा घर होगा, बच्चे होंगे, ठीक है। तो ये चीज़ें आप करते हैं गाइस। आप लोग सब मतलब सब सपने भी बहुत जल्दी देख लेते हैं, इसी वजह से आप धोखे भी बहुत जल्दी खाते हो एंड कोई भी आपका मतलब प्रॉफिट ले लेता है। गाइस आपके पर्सन ना बंद मतलब बंधन में बंधने वालों में से नहीं है, जहाँ तक मैं इन कार्ड्स के थ्रू देख रही हूँ। अगर आप उन्हें बंधन में रखने की कोशिश करना चाहते हैं तो ऐसा नहीं होगा। हाँ, बट ये पर्सन आपको प्यार केयर मतलब भरपूर करेंगे। ये पर्सन कमिटमेंट देंगे बट अपनी मर्ज़ी से देंगे। ये तभी होगा जब आप इन्हें इनकी मर्ज़ी से ट्रीट करो गाइस, ओके।
इनके सामने इमोशंस कभी भी शो ना करें। And guys you are totally expressive person. आप खुद को ए टू जेड एक्सप्रेस कर देते हैं। ये इंसान आपसे एक बात बोलेंगे एंड आप इन्हें क्यूरियस हो मतलब क्यूरियस होकर आप क्या करते हो, आप इस पर्सन को टेन आंसर दे देते हैं। आप सारे पन्ने खोल देते हैं इस पर्सन के आगे। आपको गाइस थोड़ा सा मिस्टीरियस बनना होगा। आप जितना इस पर्सन को पढ़ने की कोशिश करेंगे आप मतलब थक जाएँगे, ठीक है, सेम वैसे ही हो जाएगा। एंड फिर आप लोग बहुत मतलब आप भूल जाएँगे एंड फिर से आप पैम्परिंग करना स्टार्ट कर देंगे एंड होगा क्या, फिर से सेम साइकिल वही मतलब चलता रहेगा, एक लूप बन जाएगा। इसलिए गाइस आप लोगों को थोड़ा चेंज होने की ज़रूरत है। आपको ज़्यादा एक्सेसिव एक्सप्रेसिव नहीं होना है। सेवन ऑफ स्वॉर्ड्स, आपने इस पर्सन को मतलब बता दिया है कि आप कितना प्यार करते हो उस इंसान को और कभी छोड़ नहीं सकते हो, तो ये पर्सन को पता चल गया है कहीं ना कहीं, तो इसलिए भी इस पर्सन ने आपको टेक it for granted लिया है, ठीक है। इस पर्सन के मन में बहुत कन्फ्यूजन है फ़िलहाल अभी। गाइस ऐसा भी देख रही हूँ कि पास्ट में आपका एक बहुत ही सीरियस रिलेशनशिप रहा है जिसमें आपको बहुत धोखा मिला है, आप टूट चुके थे। गाइस सेम पैटर्न फिर से आपकी लाइफ में आ रहा है, वही आपके मन में एक फियर क्रिएट कर रहा है। जो गलतियाँ आपने अपने पहले रिलेशनशिप में की थी ना, वही गलतियाँ आप मतलब आप फिर से वही दोहरा रहे हो, वही सेम चीज़ कर रहे हो। सामने वाले को इतनी वैल्यू दे रहे हो कि आप वो आपकी मतलब वैल्यू ही नहीं कर रहा है। Three of swords, five of wands. Guys in card से आप दोनों के बीच में काफ़ी मेजर आर्ग्यूमेंट होते देख रही हूँ और दोनों के बीच फ़िलहाल डिटैचमेंट हुआ है। गाइस या ये आर्ग्यूमेंट किस लिए हुआ है? थर्ड पार्टी की वजह से। गाइस आप अपने पर्सन के सामने एक फुल्ली ओपन बुक बन चुके हो। आप अपने पर्सन से बार बार कमिटमेंट की डिमांड करते हो, उन्हें एक पल के लिए भी सांस लेने नहीं देते हो गाइस। तो थोड़ा अपने आप को रोक ले लीजिए, ले, मतलब रोक ले लीजिए आप लोग। इस पर्सन ने आपको बहुत प्यार दिया है बट फिर भी उस पर्सन को थोड़ा टाइम दो, उसके पीछे मत भागो गाइस। आपके पर्सन के साथ जो थर्ड पार्टी है ना, वो थोड़ी वो मतलब कार्मिक है, ठीक है। तो क्या होगा, जो कार्मिक होता है वो ज़्यादा दिन तक नहीं टिकता है, ठीक है। आपसे डिटैच करके इस पर्सन ने किसी और जगह इन्वेस्ट किया, only and only for the time pass, ठीक है। हो सकता है आपकी पर्सन थोड़ा फ्लर्टिश नेचर के हो, ठीक है, वो बहुतों के साथ बात करते हो बट डीप डाउन उनकी जो आइज़ है, उनकी जो आँखें हैं, उनका जो दिल है, ठीक है, जो प्यार है, ओनली एंड ओनली आपके लिए है। बट आपको अपना नेचर थोड़ा चेंज करना पड़ेगा। आपने इस पर्सन से कमिटमेंट मांग मांग कर इनका मतलब जीना दुश्वार कर दिया है।
Morning, afternoon, evening, even night night भी आप इसको चैन से रहने नहीं देते हैं। आप इसके पीछे पड़े रहते हो, जैसे कि आप कहाँ पे हो, किसके साथ है, कहाँ रह रहे हो, ठीक है। तो आपको ऐसा नहीं करना है गाइस। इस पर्सन, आप क्या करें, इस पर्सन के पर्सनल स्पेस में घुस रहे हो एंड कोई भी ये बर्दाश्त नहीं करेगा, और ऐसे ही घुसते रहे तो एक दिन ये मतलब उफ जाएगा। मतलब आपको पर्सन मतलब ये ज़बरदस्ती से बिल्कुल भी नहीं बनने वाला, ठीक है, इस रिलेशनशिप में। तो इस पर्सन को आप थोड़ा सा फ्री छोड़ दीजिए। ये पर्सन अपने आप आपके पास आएँगे एंड आपको कमिटमेंट एंड स्टेबिलिटी देंगे, ओके। बट uh, इस टाइम थर्ड पार्टी का अटैचमेंट जो है ना वो थोड़ा स्ट्रांग लग रहा है मुझे। फाइव ऑफ कप्स गाइस, ऐसा लग रहा है कि आपने इस रिलेशनशिप में काफ़ी इन्वेस्ट किया है, इमोशनली, मेंटली, फिजिकली भी, बट आपके एफर्ट वर्क नहीं कर रहे हैं, ठीक है। आप लोगों का स्ट्रेस, एंजाइटी, डिप्रेशन बहुत ज़्यादा ही मतलब बढ़ता जा रहा है, कहीं ना कहीं मैं देख रही हूँ। आप अपने ऊपर एंड अपने प्रोफेशनल लाइफ के ऊपर बिल्कुल भी ध्यान नहीं दे पा रहे हैं। इसके लिए आपने अपनी फैमिली से भी मतलब रिश्ता तोड़ दिया है, जहाँ तक मैं देख रही हूँ। The magician guys, इस कार्ड से मुझे लग रहा है कि आप कितने भी नेगेटिव हो जाए बट आप फिर से पॉजिटिव ज़रूर होंगे एंड कहीं ना कहीं आपने इस पर्सन को मैनिफेस्ट किया है। गाइस, आप इस पर्सन से बहुत प्यार करते हो एंड आप इसे खोना नहीं चाहते हो। गाइस, आप यकीन करो या ना करो, ये पर्सन खुद आएँगे एंड आपको मैनिफेस्टेशन पूरी होते हुए भी मुझे दिख रही है और हर हाल में होगी।